नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। चीन ने की है फिर से हिमाकत और भारतीय सेना ने दिखा दी है अपनी ताकत। दरअसल एक बड़ी खबर इस समय आ रही है। खबर यह है कि अरुणाचल प्रदेश के तवांग में 9 दिसंबर की रात को लगभग 8 बजे के आसपास भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई। बताया जा रहा है कि जो चीनी सैनिक हैं वो भारतीय चौकी की ओर बढ़ रहे थे। भारतीय सेना ने पीछे खदेड़ दिया 300 के 300 सैनिकों को। इस दौरान जो हिंसक झड़प हुई है, दोनों ओर से जो सैनिक हैं कुछ घायल हुए हैं। भारतीय सेना की ओर से जो बयान आया है उसमें साफ कहा गया है कि चीन की एक बड़ी साजिश को विफल कर दिया गया है और जो चीनी सैनिक इस तरफ बढ़ रहे थे उनको पीछे धकेल दिया गया है। कुछ लोग घायल हुए हैं, दोनों पक्षों के लोग घायल हुए हैं, ऐसा बयान बताया गया है। बयान में यह भी बताया गया है कि घटना के तुरंत बाद दोनों सेनाएं जो थी उन्होंने अपने अपने इलाके में चली गई और उसके बाद एक कमांडर स्तर की फ्लैग मीटिंग हुई और मामला अभी फिलहाल शांति वहां पर बनी हुई है, लेकिन हालात तनावपूर्ण है। भारतीय सेना लगातार चौकसी बरत रही है और हम देख सकते हैं कि जो चीन है वो लगातार साजिशें कर रहा है। खुद कोविड से पीड़ित है, लगातार उसके देश में वहाँ की अर्थव्यवस्था रसातल में जा रही है, हालात लगातार खराब हो रहे हैं, लेकिन चीन है कि मानता नहीं। हमने देखा कि पहले उसने डोकलाम में, जो सिक्किम के पास का इलाका है, वहाँ पर उसने हरकत की, उसके बाद उसने पूर्वी लद्दाख में हरकत की, लेकिन हर बार मुंहतोड़ जवाब दिया गया और इस बार भी भारतीय सेना ने अपने शौर्य से उसको परिचित कराया। 300 के 300 सैनिकों को पीछे धकेल दिया है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो चीनी सैनिक थे उनके पास हथियार नहीं थे, उनके पास जो डंडे या जो नुकीले हथियार वगैरह होते हैं वो सब वही सब थे, लेकिन भारतीय सेना भी पूरी तैयारी रखती है और जिस तरीके से 2020 की जो घटना थी उसके बाद से हमारी सेना को हर मोर्चे पर, LAC के हर मोर्चे पर जो तैयारी उनको दी गई है, चाहे वो किसी भी प्रकार के हथियार हों, चाहे वो रसद की बात हो, हर चीज़ हमारे सेना के पास है। पूरी सक्षम तरीके से हमारी सेना लड़ती है और हमने दिखा दिया है पूर्वी लद्दाख के बाद एक बार फिर तवांग में कि किस तरीके से चीन के मंसूबों को नाकाम किया जा सकता है। हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि अभी कुछ दिन पहले ही भारत और अमेरिका के जो बीच जो सैन्य एक प्रशिक्षण चल रहा था, सैन्य अभ्यास चल रहा था, उस पर भी चीन ने आपत्ति जताई थी। भारत ने तगड़ा जवाब दिया था, करारा जवाब दिया था, अमेरिका ने भी करारा जवाब दिया था कि जो दो पक्षों की अभ्यास चल रहा है वो किसी तीसरे पक्ष को टारगेट करने के लिए नहीं है और हम आपस में क्या अभ्यास करते हैं ये हमारा निजी मामला है। और हम आपको बता दें कि ये जो चीन टेंशन में क्यों आया था, टेंशन में इसलिए आया था क्योंकि उत्तराखंड में ये अभ्यास हुआ था, प्रशिक्षण अभ्यास, और वो चीन से महज 100 किलोमीटर दूरी की परिधि में हुआ था ये अभ्यास, तो इसलिए चीन की भौहें तन गई थी और 9 दिसंबर की रात की ये जो घटना है। अब इस घटना के बारे में सेना ने अपना बयान जारी कर दिया है। बताया जा रहा है कि हमारे जो कुछ सैनिक घायल हुए हैं उन और प्राथमिक उपचार के बाद उनको छुट्टी दे दी गई थी, उनको गुवाहाटी के अस्पताल लाया गया, वहां से उनको प्राथमिक उपचार का छुट्टी दे दी गई। कोई गंभीर मामला नहीं है माना जा रहा है, क्योंकि अब संसद का सत्र है तो आ, कल रक्षा मंत्री बयान दे सकते हैं। लेकिन इस बीच इस पर राजनीति भी शुरू हो गई है। कांग्रेस ने कहा है कि भारत सरकार को चीन को तगड़ा सबक सिखाना चाहिए। असदुद्दीन ओवैसी कह रहे हैं कि भारत सरकार ने अब तक ये बात छुपाई क्यों? तो ये एक चीज़ हमको समझनी पड़ेगी, हमारे राजनेताओं को समझनी पड़ेगी कि जो रक्षा से जुड़े मामले हैं, सुरक्षा से जुड़े मामले हैं, बड़े संवेदनशील होते हैं। उस पर जब तक बहुत कुछ जानकारी पुष्ट तरीके से ना आ जाए तब तक स्पष्टता कुछ कहा नहीं जा सकता है। कुछ ऐसे मसले होते हैं जिनको पब्लिक डोमेन में नहीं लाया जा सकता है और राजनेता इन सब बातों को जानते हैं, लेकिन राजनीति के लिए वो कुछ भी कह जाते हैं, कुछ भी बोल जाते हैं और यही सब इस मुद्दे पर भी हो रहा है। देखना होगा कि सरकार जब संसद में बयान देगी इस मुद्दे पर तो क्या वो चीज़ें सामने रखते हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि रक्षा मंत्री लगातार बार बार कहते रहे हैं कि चीन को मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। प्रधानमंत्री बार बार कहते रहे हैं कि जो भी देश की तरफ आंख उठाकर देखेगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा, जो हमें छेड़ेगा उसको छोड़ेंगे नहीं। और भारत ने, भारत सरकार ने, भारतीय सेना ने बार बार ये साबित किया है। लेकिन चीन को लेकर हमारे यहाँ जिस तरीके से राजनीति होती है उस राजनीति से बचना चाहिए। फिलहाल तो हम अगर कहें तो अरुणाचल प्रदेश में इस समय शांति है, जहां पर LAC का मुद्दा था। और एक चीज और हम आपको बताना चाहेंगे कि जो भारत है वो लगातार वार्ताओं के जरिए LAC से जुड़े मुद्दे सुलझाना चाहता है, लेकिन चीन ऐसा नहीं चाहता है। चीन को पता है कि LAC से जुड़ा विवाद जब तक जिंदा रहेगा तब तक हम भारत के खिलाफ एक्शन लेते रहेंगे या भारत के खिलाफ साजिशें करते रहेंगे, इसलिए वो लगातार बातचीत में कोई ना कोई अड़ंगा लगाता है। हमने देखा कि जो पूर्वी लद्दाख में विवाद हुआ था उसके बाद जो लगातार कमांडर स्तर की जो बैठकें चली उसमें भी चीन की तरफ से लगातार अड़चन पैदा की जाती रही, लेकिन भारत अड़ियल तरीके से भारत हर चीज में अड़ा रहा और हमने चीन को वापस भेजा। उनकी जो जहां पे सहमति बनी थी कि आप वापस जाएंगे तभी हम वापस जाएंगे जिस एरिया से, तो आपने देखा कि किस तरीके से दृढ़ रुख दिखाया था। डोकलाम में भी दिखाया, पूर्वी लद्दाख में भी दिखाया, तवांग में भी दिखाया। चीन की हिमाकत को हम अगर एक बार फिर से आपको निष्कर्ष के तौर पर बताना चाहें तो चीन की हिमाकत को भारत ने तगड़ा जवाब दिया है, अपनी ताकत का प्रदर्शन किया है। हमारे सैनिकों की जितनी सराहना की जाए उतनी कम है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी इस मुद्दे से जुड़ी जो भी अपडेट होगी हम आपके साथ फिर से जुड़ेंगे, फिर से आपको इस मुद्दे पर सारी जानकारी प्रदान करेंगे।